इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। इसका उपयोग मांसपेशियों में ऐंठन और थकान के उपचार में किया जाता है। इसकी एंटीऑक्सीडेंट क्षमता पुरुष बांझपन के उपचार में मदद करती है। शक्ति और जीवन शक्ति में सुधार के लिए जाना जाता है। यह कोरोनरी धमनी रोग वाले लोगों के लिए एक महान स्वास्थ्य पूरक के रूप में कार्य करता है। Evion 600 mg Capsule निम्नलिखित सक्रिय सामग्रियां शामिल करता है। Tocopherol acetate, vitamin E 600 milligrams. Vitamin E स्वस्थ त्वचा, स्वस्थ दृष्टि और प्रतिरक्षा कार्य को बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इसके अलावा यह एक वसा में घुलनशील विटामिन है जो शरीर में एक एंटीऑक्सीडेंट के रूप में भूमिका निभाता है। यह मुक्त कणों के साथ प्रतिक्रिया करता है, जो प्रक्रिया में एक और मुक्त कण के गठन के बिना कोशिका झिल्ली को ऑक्सीडेटिव क्षति का कारण बनता है। यह रक्त परिसंचरण के लिए उत्कृष्ट है, एंटीऑक्सीडेंट सुरक्षा प्रदान करता है और त्वचा के स्वास्थ्य को बढ़ावा देता है। विटामिन ई की कमी दुर्लभ है, लेकिन यह कोशिका झिल्ली के ऑक्सीडेटिव क्षति की ओर ले जाती है, जिससे तंत्रिका और मांसपेशी विकार हो जाते हैं। इस तंत्रिका और मांसपेशियों की क्षति के परिणामस्वरूप हाथ और पैर में भावना का नुकसान होता है, शरीर की गति नियंत्रण में कमी, मांसपेशियों में कमजोरी और दृष्टि संबंधी समस्याएं होती हैं। कमी का एक और संकेत कमजोर प्रतिरक्षा प्रणाली है। आदर्श अनुशंसित खुराक प्रतिदिन एक कैप्सूल है। डॉक्टर की सलाह के अनुसार लेने पर इसका कोई दुष्प्रभाव नहीं होता है। हालांकि जब अधिक मात्रा में लिया जाता है तो यह दुष्प्रभाव पैदा कर सकता है। इसके अलावा यदि आप कोई अन्य दवाएं या आहार पूरक ले रहे हैं तो दवा के संपर्क से बचने के लिए अपने डॉक्टर को सूचित करना सबसे अच्छा है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। रात की मांसपेशियों में ऐंठन, आंतरायिक अकड़न और फाइब्रोसाइटिक स्तन रोग के चिकित्सीय प्रबंधन में उपयोग किया जाता है। मालअब्सॉर्प्शन सिंड्रोम्स में आहार पूरक के रूप में उपयोग किया जाता है। कोरोनरी आर्टरी डिजीज कैट के जोखिम को कम करने में उपयोगी है। पुरुष बांझपन में विटामिन ई सप्लीमेंट फायदेमंद हो सकता है। ताकत और जीवन शक्ति में सुधार के लिए व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है। चलिए जानते हैं इसकी कुछ सुरक्षा संबंधित जानकारियाँ। इसको उपयोग करने से पहले लेबल को ध्यान से पढ़ें। इसे सलाह दी गई खुराक से अधिक न करें। बच्चों की नज़र और पहुंच से बाहर रखें। इसे ठंडी, सूखी और अंधेरी जगह में स्टोर करें। सीधी धूप से बचाएं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।